सभी साथियों को मेरा नमो बुद्धाय जई भीम जई मुल्निवासी साथियों पिछले एपिसोड में हमने ये जाना कि आखिर अंदभक्तों का निर्मान क्यों किया जाता है और इसके जवाब में मैंने बताया कि अल्पसंखक समुदाय द्वारा बहु संख्यक समाज को गुलाम बनाने के लिए बहु संख्यक समाज में अंदभक्तों का निर्मान किया जाता है अब आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आखिर अंदभक्तों का निर्माण केसे किया जाता है तो चलिए इस वीडियो के हम लोग शुलबात करते हैं यदि आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर की बटन पर किलिक करके चेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो साथियो अंदभक्त कैसे निर्माण होते हैं इसे जानने कि पहले हमें इस बात को समझ लेना चाहिए कि अंदभक्त जो है वो कोई मा के पेट से निकल गर नहीं आता है या वह कोई अनुवान्शिक गुन नहीं है कि पिता से पुत्र में आता है या अंदभक्त जो है ये ऐसा कोई आसमान से टपकने वाला बेकती नहीं है बलकि इसे एक प्रोसेस द्वारा बनाया जाता है अब अंदभक्त बनाना ये कितना कठिन कारिय है इसकी शायद आपको कल्पना होगी नहीं होगी लेकिन लोगों को अंदभक्त बनाना बहुत कठिन काम है हम लोग आसानी से कह देते हैं कि पलान वेक्ती अंदभक्त है रिकान अंदभक्त है लेकिन जिन लोगों को यानि कि अलप संक्यक समुदाए वो बहुत संख्यों को जब अंदभक्त बनाने की प्रक्रिया अपनाता है तो उनको बहुत मेहनत करनी पड़ती है इसके लिए साम दाम दंडवेद अपनाने पड़ते हैं बहुत सारे रास्ते अपनाने पड़ते हैं अब ऐसा क्यों करना पड़ता है क्योंकि अन्दभक्ति यह तोटली हुमन साइकोलोजी से जुड़ा हुआ विश्य है यह मानों जुण हुआ विश्य है यदि आप द्यान भस्षाला को जानने की जिग्यासा रखता है और ये जिग्यासा बजपन से ही पैदा होते से उसके मन में आती है आप चोटे बच्चों को देखें होंगे किसी भी चोटी सी चीज को पकड़ के उसे जानने कोशिक करते जाकर यह क्या मुह में डालते हैं जैसे जैसे बच्चा बड़ा होते जाता है वेसे वेसे उसके मन में बहुत सारी जिग्यासा है पेदा होती है जो भी वह इन्वाइलमेंट में जहां रहता है उसके आसपास जो चीजे दिखाई देती है उसको जानने की जिग्यासा उसके अ जिग्यासा को शांत करके उसको किसी प्रस्ण के लिए तयार ना करना या प्रस्ण करने से रोकना और उसे अपने गुद्धी का तर्ग का उप्योग की बिना केवल अंदे होकर फॉलो करने के लिए तयार करना ये तो बड़ी बात है क्योंकि वो नैसरगी प्रक्रिया के विर निर्माण होगा ना तो अंदभक्त निर्माण करना इतना आसान काम नहीं है तो अगर मान लिजे किसी अलपसंक्यक समुदाय को बहुसंक्यक समाज में बहुसंक्यक समुदाय में अंदभक्त का निर्माण करना है तो सबसे पहले उन्हें इस बात को समझना होता है कि आखिर म मनुख्य तह वेशे तो बहुत तरके मनुख्य होते हैं जो अलग-अलग सोचने की शमता रखते हैं लेकिन मुख्य तह तीन परकार के मनुख्य होते हैं जिनकी सोचने की शमता अलग-अलग होती है पहले परकार के वे मनुख्य होते हैं जिने सिंबल साधरान बात बताओ एक लाइन में सिधा-सिधा बताओ वो मुन्डी हिलाकर हाब होते हैं उनकी जो सोचने की शमता है वो कम समर्थन में भी हो वो पर्थी प्रश्ण कर सके इतना उनकी बुद्धी नहीं चलती इतना उनका तर्क ही काम नहीं करता है कि अगर कोई बात बताई जाए तो उसके समर्थन में विरोध में वो पर्थी प्रश्ण कर सके उन्हें जैसा बताया वहां कर देते हैं मुंडी हिला क prendhe Yang फिसाजा पर झाल तो यह जो पहिले प्रकार के नुन है आपके सकते हुं के अंदर करने की प्रशन करने की पुद्धिका उस में उपयोग करनी की शमता कमो और इहां अगया लोग होते हैं उनकी जिग्यासा को शान्त करना बहुत कटिन काम होता है क्योंकि वो प्रशन पर प्रशन करते जाते हैं तो उनकी जिग्यासा को शान्त करना होगा शान्त करके फिर उन्हें अंदभक्त बनाना होगा तो उनकी जिग्यासा को शान्त करना कठीन कार्य होता है यह दुसरे परकार के लोग होते हैं जो कोई बात बताने पर प्रश्ण करते हैं फिर उसका जवाब देने पर फिर प्रती प्रश्ण करते हैं फिर जवाब दो फिर प्रती प्रती प्रश्ण करते हैं ये जिग्या सुलू होते हैं और तीसरे परकार के वो लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा एडवांस होते हैं उपने बुद्धी का उपयोग ज्यादा बड़े इस्तरवर करते हैं तो ये वो लोग होते हैं जो इस बात को समझ जाते हैं कि आखिर अलपसंख्यक समुदाए बहु संख्यक समाज में अंदभक्तोंगा निर्माण क्यों करना चाहता है मतलब अलपसंख्यक समुदाए गुलाम बनाने के लिए अंदभक्त बनाना चाहता है इस शडियंत्र को वो समझ जाते हैं और समझ कर फिर वो उस शडियंत्र की विरोध में अपनी बोली का उपयोग करते हैं परश्ण का उपयोग करते हैं उसका जवाब देते हैं या परश् सामने वाला ऑनिर्फा को समझ tao और फिर वो उस दृणामी की विवस्था की दिरोद में विद्रो dentro करने का काम करते हैं कर सो पाद कि एससी मुखयत है तीन प्रकार के लोगों के लोग सुन Goodbye इसमय को नियंत्रित करना और अंद तो एक एक परकार के विक्तिए हैं ये कि ही अलबसंगे समझा या से लोगों को अंदभक्त बनाने के लिए क्या क्या । कशली रास्त अपन Nathan करता है और किस तरी केसे वह इनने अंधभक्त बनाता है अब पहिले परकार के मनुश्यों को ले लेते हैं जो की अपने तलक और बुद्धी का उपयोग उचित ढंग से नहीं कर पाता है उसके अंदर वो शम्ता नहीं होती है तो ऐसे लोगों को अंदभक्त बनाना आसान होता है एसे लोगों को ज़्यादा समझाने की जरुत नहीं करेंगे या बताएंगे इसे लोगों को कि वर्ण विवस्ता ये दुनिया की सर्वस्रेष्ट विवस्ता है इसमें मानव समाज चार वर्णों में बटावगुआ होता है अब इस चार वर्णों में ब्रहाम्बन चत्रिय वेश्य और शुद्र होते हैं अब मान लीजे चत्र पेदा होगा तो चुकि पिता सोयम सेनिक था या योद्धा था और वो छत्रिय था चत्रिय वड़ने से था तो युद्ध करते समय उसने जितना कुछ भी सीखा वो अपना अनुभव अपने बेटे को देगा तो बेटा जो है वो बच्पन से ही युद्ध के अनुभव का जानकार हो जाएगा फिर वो जो चत्रिय परिवार है उस परिवार में युद्ध की बाते होगी युद्ध के बारे में चर्चा होगी तो बच्पन से वो बच्चा जो चत्रिय के घर में पेदा हुआ वो के आंदर योद्ध करने का जो मानसी सिकता है वो पहले ही अपने परिवार से निर्माण होगी तो जब बुढ़ा होगा थे कुशल योद्धा के में तैयार होगा और जब कुशल योद्ध भने गार्णग को सेनिक कुशल योद्धा पराफ्ट होगा इससे हमारे राज्य और मात्र भूमी को कोई खुलाम नहीं मना सकता तो ये गया है ये सिदा सिदा वर्ण विवस्ता के समर्थन में समझाना है अब जो पहले परकार का देखती है वो तो इस बात को महिं जाएगा अच्छी बात है हमारे राज्य की हमारी मात्र भूमी की रक्षा के लिए वर्ण विवस्ता से हमें कुशल योद्धा प्राप्त हो रहा है यह बात भी सही है कि उसकी पिता जब योद्धा रहे है तो अपने बेटे को तो वो गुन सिखाएंगे अपने बेटे को अनुभूग अपना साजा करेंगे जब साजा करेंगे तो हमें हमारे राज्य को कुशल योद्धा प्राप्त होगा वर्ण विवस्ता तो बहुत अच्छी है तो जो पहले परकार का वेख्ती है वह इस बात को मान जाएगा जो उतना उप्योग तो करता है नहीं तो उन्हें सिधे सिधे बताकर अंदभक्त बनाया जा सकता है यह पहले परकार के लोग है दूसरे परकार के वह मनुष्य है कि जो परतिप्रश्ण करते है अब मान दूसरे परकार का वेख्ती है वह क्या कहेगा वह कहेगा कि एसा कोई जरूरी नहीं है कि योद्धा के घर में योद्धा ही पेदा हो इतिहास में बहुत सारे ऐसे महराजा हुए है जो पुशल योद्धा थे लेकि उनके आ जो बच्चे पेदा हुए वह एक नंबर के नाल दिया उन्होंने कभी इस बात की भी चिंदानेकी की प्रजागा क्या हो रहा है बलकि उनके सामने अगर कोई कम्जोर दुसरा राजा अगर हमला करने आता तो वह आसानी से सरेंडर कर देते थे और अपनी मात्र भूमी को छोड़ देते थे उन्हें केवल अपनी मोज मस्ती करने से लेना देना था तो इसा जरूरी नहीं है कि अगर पिता कुशल राजा महराजा रहा या कुशल योद्धा रहा तो उसकी यहां पर योद्धा ही पैदा हो यह पहली बात दुसरी बात ही है कि मात्र भूमी की रक्षा के लिए केवल छत्री के घर में पेदा हुआ योद्धा बनाएंगे और बाकी दूसरे हैं उनकी अंदर योद्धा का गुण होने के बावजुद चूंकि वर्ण व्योर्टा में वो छत्री नहीं बन सकते इसलिए योद्धा का गुन होने बावजुद वह योद्ध लानी चाहिए गण ववस्था में राज्य में रहने वाला कोई भी विक्ति वो उस गण का सदस्य बन सकता था और संकट आने पर वो युद्ध भी कर सकता था तो यह गण ववस्था नहीं होनी चाहिए तो जब वर्ड़ विवस्था का विरोत करेगा तो फिर अल्प संख्यक लोगों के सामने यह संकट खड़ा होगा इसका मूह कैसे बंद किया जाए क्योंकि वह परस्ण का जवाब देंगे एक परस्ण का जवाब देंगे वह फिर प भक्त बनाने के लिए या अंदभक्त बनाने के लिए फिर अल्प संख्यक लोगों ने दुसरा रास्ता अपनाया उन्होंने यह खा कि भाई वर्ड़ विवस्था यह हमने थोड़ी बनाई है जो आप विरोत कर रहे हो यह तो साक्षात इश्वर की बनाई हुई विवस्थ इश्वर ने वर्णविवस्था बनाई है इसलिए इस इश्वर की विवस्था का आप विरोत नहीं कर सकते अगर आप विश्वर का विरोत करोंगे तो आपको नरप में यातनाय शेहिनी पड़ेगी आपको कष्ट सहना पड़ेगा जो इश्वर है भग्वान है उसकी है उस लूरी अरहनी मोत पृद्पा को किल ओर शो मरत वर्मोय स्क्तिमान है उसी ने दुनिया को बंडाया है वह उसन्चालन करता है उसकी सभी पर नजर होती है और उसंट करने वर्ण विवस्ता का विरोद कर रहे हो मतलब साक्षात इश्वर का विरोद कर रहे हो डरो पुस इश्वर से तो यह दुसरा दास्ता वह अपनाते हैं डर का और डर के लिए उप्योग करते हैं इश्वर का उद्देश वर्ण विवस्था के दिरोध में नहीं जाना चाहिए वर्ण विवस्था के समर्थन में अन्दभक्त निर्माण होने चाहिए तो जब इश्वर का डर बताया जाता है तो जो प्रती प्रश्ण करने वाला लेखती है वो चुप हो जाता है वो इश्वर के है फिर तो। नहीं हुगा तो डर उसकी अंदर पाइदा किया जाता है इस और Kund फ्र्थी प्रस्नit नहीं पाता इस माध्यम से फिर अंदा भक्त बनाए जाते हैं के दख सहरा ले कर इस फर अंदभ प्रस्न करने वाला रिखते वर्ण विवस्ता को समर्थम देता है और वो अपने बुद्धी का तर्ग का उप्योग प्रश्ण करने ले कर सकता था लेकिन वो अपने बुद्धी का उप्योग नहीं करता है चुकि वो इश्वर के नाम से डर जाता है इस तरीके से अंदभक्त का निर्मान किया जाता है यह दूसरे परकार के लोग है जिनके विवार को नियंतरीत किया जाता है किसरे परकार के जो लोग है वो अलपसंकिक समुदाय जो बहुजन समाज को अंदभक्त बनाता है उसके शडियंत्र को समझ जाते है कि ये लोग गुलाम बनाने के लिए शडियंत्र की हुए है इसलिए वो अंदभक्त बना रहे है तब किसरे परकार के जो लोग है वो इस क्या चुब कराया शक्ता है उनको इस प्रका डर दिखा के क्या चुब कराएएंगे वंदह भगत बनने को तयार नहीं रहे, तो फिर एइसे लोगों के लिए कानून बनाए शाब काई एक कानून तो काइदे कानून बनाए जाते हैं और तो क्योंकि अल्हसंकिक संग्धाय को पता हुटाई इसका मूह नहीं बंद किया जा सकता तो पिर वो काईद इक इसे कानून बनाते हैं। और यह बन म्रतिव दं तक क्या क्यों ताकि वो अपनी बोलीट मैं तो अंद्भक्त भी बोली नहीं वोलता है प्रस्ऽ में करता है। और मान नहीं रहां की डर को भी नहीं मान रहा ह। फिर उसकी खिलापन थे लेक इस दूसरा रास्ता है अब काईदकानों बना दिये लेकिन सारे के सारे लोग को तो फासी भी नहीं चड़ा सकते ना यह भी गलत हो जाएगा तो उसका दूसरा रास्ता यह अपनाते हैं कि वे अंदभक्त लोगों की संख्या इतनी अधिक बड़ा देते हैं कि जो विद्रो करने आम सेहां वाला है वो उस संख्या बल्ल के सामने दव जाता है आप सिंपल बात सोचिए कि यदि आप सच्चाई भी बया कर रहे हैं सत्ते भी बोल रहे हैं जानकारी सही भी दे रहे हैं उसके बाओशड अगर आपके साथ लोग नहीं है या आपके पीछे संख्या बल नही तो जो समाज है जो अंदभक्त में रुपांतरित हो गया है वह अंदभक्त समाज ही इस विद्रो करने वाले के विरोध में खड़ा हो जाता है तो वो जो जो उसी बहुजन समाच को गुलामी से बाहर निकालना चाहरा है वही बहुजन समाच अंदभक्त बनने के बाद उस गुलामी से बाहर निकालने वाले विक्ति के गिरोध में खड़ा हो जाता है तो फिर उख अकिला वित्ती तो बुश नहीं कर सकता ना हर काम के लिए संख्या बल बहुत बड़ी शक्ती होती है संख्या बल मुना जरूरी है तो अलप संख्यक समुदा इस बात को ध्यान रखता है कि अंदभक्त जो है उनकी संख्या इस अनुपात में हो कि विद्रो करने वालों से हमेशा अधिक रहे और बहुत बड़ी संख्या में रहे अंदभक्तों की संख्या जब अधिक रहेगी तो विरोध करने वाले जो है उस संख्या बल के सामने जुख जाएंगे और जुखकर फिर विरोध नहीं कर पाएंगे इसका ध्यानों रखते हैं तो इस सामाजी गुरूप से और मांसी गुरूप से दबाव में फिर वो जो विरोध करने वाला देखती है वो भी उस अनुपात में विरोध नहीं कर पाता है और इस तरीके से उनकी बोली को भी रोग दिया जाता है तो इस तरह ये तीन परकार के जो लोगे इनके इस जिग्या साके जो वेवा है उनका जो नेसर की आचरण है उस पे लगाम लगा कर फिर उनको अन्दभक्त बना दिये जाता है और फिर अंदभक्त बना कर फिर अपनी इस वेवस्था को जिसमें की अलपसंक्यक समदाए क्य Branch sahasen सक्टापर धार्मिक सक्टापर राजिनितिक सक्टापर कबजा बना रहे इसके लिए वो मिरंतर कारे прим करते लिए और यह जो अंदभक्त बनाने का काम है यह हर पीडी раздел पीडी करते हैं अंदभक्त बनाने के लिए जीए 10 साल 20 साल 30 साल यंद्स्वाइं असी ही बन जत इन दर भंद width बनाना पड़ता है क्योंगत समभंधाय करता हैं curated kijken तो यह जो परिका है मैं पहले समझाने का हवा दर दिखाने का नरग कर दिखाने का स्वर्ग का लालसा दिखाने का और भी ऐसे कई तमाम रास्ते हैं जिनको अपना कर वो अंदभक्तों का निर्मान करते हैं और उन अंदभक्तों के मात्यम से फिर इस उलामी की वेवस्था को जियो का त्यो बनाये रखने का परियास निरंतर करते देते हैं तो इस तरीके से ये अंदभक्त निर्माण किये जाते हैं। तो आज के इस टॉपिक में मैं यही बताना चाहरा था कि अंदभक्त कैसे निर्माण होते हैं। तो मैंने अपने अनुभोग आधार पर और जो जानकरी जो देश दुनिया में चल रही है। उसकी आधार पर मैंने बताने का प्रयास किया कि आकिर अंदभक्त कैसे निर्माण किये जाते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सभी को मेरा नमो गुद्धाय जैदीम जैनी वासिमा।